हेलो अच्छ नमस्कार कैसे आप सभी आसा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तयारी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी UPSI 954 पोस्ट वो बढ़ती जो की कोट में ख़देड दी गई कोट की जो तारीक है वो लगातार उस पे चल रही है लेकिन सुनवाई जो है वो नहीं हो पा रही है आज भी इस एहम केश की सुनवाई है केश नंबर 37-37 मारूप सर अंकित सर और एकजामपुर से विवेक सर इन सभी के द्वारा एक एहम केश इस भरती पे डाला गया है केश संख्या 37-37 जो की लखनव बेंच में डाला गया केश है ठीक ना लगवग साथ जून के आसपास ये केश डाला गया था और उसके बाद में लगातार इस पे सुनवाई जो है वो हो रही है लेकिन जो सुनवाई के लिए डेट मिलती है उसमें उस केश की विवेचना न नहीं जाता है अगली तारीक के लिए उसे मुलतबी कर दिया जालता है यानि कि टाल दिया जाता है अब यहाल ही में लगवग जनवरी के आसपास जनवरी के आसपास वो भी 28 जनवरी के आसपास इस केस की सुनवाई होनी थी लेकिन केस की सुनवाई जो है वो बेकिसी नवस नहीं हो पाई अब इसके लिए आज की डेट मिली थी यानि आज 6 फरवरी की डेट इसके लिए मुलतबी की गई थी तो आज की सुनवाई में क्या कुछ हो पाता है ये तो आप लोगों को साम के समय ही पता लगेगा जब कोट का स्टेटस होगा या फिर उन लोगों से यदि बात किया जाए जो इस की देखरेक कर रहे हैं तब जाके कोई किलू हाथ लग सकता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा क्या रीह एक्जाम हो सकता है तो नश्य पूरी भरती को किया गया है अब जो भी इस भरती का डिसीजन आगे बढ़ने में होगा उसमें एहम योगदान केस नंबर 37-37 का होगा यानि जो फाइनल फैसला कोट केस 37-37 लखनो बैंच काएगा उसी के अकॉर्डिंग इस भरती को फिल अब किया जाएगा जनवरी 31 जनवरी वो डेट जो आप लोगों ने सुनी होगी कि ट्रेनिंग की डेट है लेकिन ट्रेनिंग आखर क्यों नहीं होई ये लोगों ने एक बात बुली कि अभी जो ट्रेनिंग है वो इसलिए टाली जारी आगे के लिए क्योंकि इनके पास में जो सीड है जो ट्रेन जार सिपाहियों की उसे हैड कॉंस्टेवल बनाया गया था तो उनकी ये बता रहे हैं कि ट्रैनिंग चल रही है तो आज क्या कुछ होने की उम्मीद है क्या नयाय मिल सकता है जिस भरती में 170 से जादा कैंडिडेट पकड़े गए हों उसे भी सरकार बिलकुल लिक्सपक्स और पारदरसी बता रही है लेकपाल की भरती जिसमें 8000 पोस्ट और 15000 लोग संदिग्द तो इससे सपस्ट हो जाता है कि सरकार कहीं न कहीं एक्जाम को पूरी तरीके से सेफ तोर पे कराने में फिसड़ी किसम की साबित हुई है तो अब ही आज देखते में इसका कोई डिसीज इसका दे पाएगा नहीं दे पाएगा कितनी तारीक और अभी आप लोग को आगे देखने के लिए मिलेंगी सबसे बड़ी चीज है कि जो कोड केस की डेट मिले अगर उसमें सुनवाई हो जाती है तो फैसला जल्दी आने की उमीद रहती है तो जब तक फैसला नहीं जब तक दोनों पक्षों में बहस नहीं होगी और इतनी जोड़दार बहस एक दो बार ही इस केस को लेकर हुई है आगे हाल फिलाल में हाल फिलाल के दिनों में कोई बहस इस केस को लेकर नहीं हुई है और तारीक भी लंबी लंबी दे दी जाती है फाइनल फैसला तो एक न धूम मिलो सकती है क्योंकि सरकार को अगले साल साल 2024 में चुनाब लड़ना है और कहीं न कहीं ये जो भरतियां एक एहम रोल अदा करेंगी आगे के आने वाले चुनाब में क्योंकि उत्तर परदेश सबसे आगे अग्रेणी है 80 सीटों पे लोगसभा का यहां पे चुनाब होन है तो अगर उसके हिसाब से देखा जाए तो इसलिए भी ये भरती बोर्ड और इसलिए सरकार इस केस का इंतजार कर रही है कि केस का कोई फाइनल फैसला आ जाए केस नमबर पैंतालिस इक्यासी उसकी भी सुनवाई बहुत जल्द होगी ठीक ना और एक एहम केस डाला गया है पिर्याग राद्स बैंच में कुछ ऐसा नाम है ठाकुर करके कच नाम है ठीक है मुझे नाम याद नहीं है जिन्नों अब पूरी तरीके से घेरा जा रहा है क्योंकि इस भरती में 170 केंडिडेट पकड़े गए हैं तो आज क्या कुछ होगा इसके बारे में आप लोग को अपडेट करा देंगे फिलाल यही बताना था मुझे जो सुबह की वीडियो में मैंने बताया था आप लोग को कि अभी कोई जो कारी पूरी तरीके से दे देंगे तो फिलाल आज की वीडियो में इतना ही रहेगा जाहिंद वने मातरम